चार सो दस मीटर का भी तो यह कंप्लीटी नी हुआ केजरिवाल जी ने इसका उद्गाटन भी कर दिया भुगाल से अगर बदरपुर जाना हो कितनी देर में पहुंचा है पहले कितना टाइम लगता था दो गंटे अंडर पास तो कल चालू कर दिया गौवर्मेंट ने परन तो यह चालू नी करा फुट ओवर बिज हमारी तो दुकानदारी सारी खतम हो गई जाम नहीं है पहले जाम लगता था मतलब डबलब हुआ है और अच्छा हुआ है बैंक साथी दे रहा है पचास अजार रुपए तक कमाने का शांदार मौका और वो भी बिना किसी इन्वेस्टमेंट के आज ही बैंक साथी एप डाउनलोड करे लंबे इतिजार के बाद आखिरकार आश्रम चौक के इस अंडर पास का उद्धाटन कर ही दिया गया है समस्तियाओं का सामना करना पड़ रहा था अब इस अंडर पास का उद्धाटन हो गया है जिसकी वज़े से अब जनता को जाम जे निजात मिलेगी इस अंडर पास पे तमाम गाडिया लगातार निकल रही है कुल 410 मीटर लंबे और 4 लेन चोड़े आश्रम अंडर पास का उद्धाटन दिली सरकार ने किया इस अंडर पास की जो आप सड़क दिखाए मेरे कैमरामेन बहुत इच्छे तरीके से बनाई गई है आपको बता दें कि न्यू फ्रेंड्स कालोनी से भोगल तक के स्टेज में ट्रैफिक आज बंद रहेगा इसके अलावा आपको बता दें कि इसकी वज़े से मथुरा, रिंग रोड और तमाम जगह पर जाने वाले तमाम यात्रियों को, तमाम मुसाफिरों को और तमाम सडक चालकों को काफी सारी दिक्कतों से निजात मिलेगी, ट्रैफिक से निजात मिलेगी सुबा सुबा आफिस जाने वाले लोगों को भी आफिस टाइम से पहुचने में साहता हो पाएगी आप लोग देख सकते हैं तमाम कमर्शिल गाडियां हो और चाहे तो फिर वो कार हो चाहे तो फिर वो वाइक हो वो तमाम गाडियां यहां पर चल रही है बता दें कि दिल्ली के मुखे मंतरी अरविंद केजरिवाल ने 24 दिसंबर 2019 को इसका सिलानायस किया था इसे 2020 में पूरा हो जाना था देरी के कारण ही सही मगर आखिरकार इसका उधगाटन हो गया है दिल्ली की आम जनता के लिए यह अंडरपास खोल दिया गया है कोरोना काल में जिस तरीके से विकास की गती रुख गई थी अब दिल्ली की विकास की गती का पहिया दुवारा से पट्री पर आ गया है और दिल्ली लहातार विकास की और बढ़ रही है इस अंडरपास के आसपास के जो लोकल दुकंदार है हम उनसे बाच्वीत करते हैं और उनसे जाने की कोशिश करते हैं कि स्थान के लोगों को क्या-क्या सुविधाए होंगी कि बेनिफिट है सबको यहां जाम नहीं सबके साथ ही था खुश है आप हाँ जी मैं बहुत खुश है अगर mcd चुनाओं करा दिये जाएं तो किसे जिताएंगे केजरवाल जी कोई जिताना है जी और ठीक है इस अंडरपास के बारे में क्या कहेंगे बनाया गया है बहुत बढ़िया बना रखा है कोई दिक्कत न लिए है जो बारे महिने में बनना था उसके लिए इन्होंने आठ वार इसका टाइम बदला और टेड़ा मेड़ा इसको बनाया पच्पन करोड रुपए लगने थे अठितर करोड में से तैयार किया गया है केवल 410 मीटर का यह है 410 मीटर का भी तो यह कंप्लीटी नहीं और यदि है तो अब देखो वह सामने वह बंदा काम कर रहा है उपर देख रहे हो गिरिल अंकंप्लीटेड कोई क्या नम कोई लिफ्ट काम नहीं कर रही हमारे जैसे बुजूर्ग आदमी सड़क पार करके कैसे जा इतना जबर्दस ट्रैफिक है कैसे सड़क पार करेंगे पट्रियां जो है यह अनकंप्लीट है मतलब पुराने माल का यह बनाया है यह पुराना जो इदर फुटोवर बिरिष्टा उसी के मैट्रियल से बनाया है और लिफ्ट अभी चालू भी नहीं है और लिफ्ट चालू होने में भी टाइम लगेगा आप इसके सर्वे करो ना जो यह क्या नम फुट पाथ बनाया कहीं से बैठा हुआ कहीं से उठा हुआ है कहीं क्या नाम नीचा है कहीं उचा है कहीं टेडा है कहीं मेडा है इस पर प्लाश्टर इस पर प्लाश्टर तक नहीं हो कितने सालों से आप यहां पर दुकान लगा यहां पर पचास साल हो यहां पर आ गया है यह एक तो रोड चोड़ कम है और डिस्टेंट भी कम है लेकिन इतना कोई फायदा नहीं है जैसे पहले तब ऐसे चार सु तो कितने देंगे चैनल चार नंबर के चीज के काटेंगे चार नंबर एक तो टाइम लेट उपर से लोगों परिसानी हुई है सीवर लाइन अगच्छे प्रॉपर तरीके से नहीं है सारे चुनाओं अगर हाल फिलाल में करा दिये जाएं तो किसे दुबारा बनाना चाहेंग अगर कही ना कही है सडक चाळक पर जो ऱम लगता था उससे उन्हें निजात मिला यह वहीं कहते हैं कि बहुतब वड़े हिस्सेयी दुपर जरी कि धे से लिए जर्क कम हो गई यहने चौक पर लगत लेकी निजनतागी हैं परेशानिया ईतितमार्म इसपाइस के साथ देश में सुमित के साथ मैं ही मान्शू जलको दिल्ली आश्रम मार्ग